जय हिंद दोस्तों, मैं sub inspector sweta। आज हम बात करेंगे कि कौन सी किताब से हम पढ़ें कि एग्ज़ाम हमारा क्लियर हो जाए। अभी रिसेंट में दरोगा का एग्ज़ाम है और बीपीएससी का भी एग्ज़ाम है। सबसे पहले ज़रूरी है कि आप किस किताब का चयन करें। अभी हम दरोगा के एग्ज़ाम में आज हम बात करेंगे कि पीटी के लिए आपको कौन सा बुक्स आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। चलिए हम बात करते हैं। देखिए, कई लोग ल्यूसेंट को भी फॉलो करते हैं, कई लोग क्राउन को भी फॉलो करते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से क्राउन की बुक ज़्यादा बेटर है ल्यूसेंट से, क्योंकि इसमें ना कुछ चीज़ें जो हैं बहुत अच्छे से दी हुई हैं। जैसे कि बात करते हैं हिस्ट्री है, जियो है, पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स है, ये बहुत अच्छा दिया हुआ है। विविध भी इसका बहुत अच्छा दिया हुआ है, ये बहुत अच्छे तरीके से इसमें समझाया गया है, इसीलिए आपको ये किताब ज़रूर पढ़ना चाहिए। कई चीज़ों को जब हम जो बहुत डिटेल में पढ़ते हैं कहानी के साथ में ना, कि हर चीज़ समझ में आए, इसमें वन लाइनर की तरह हर चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से समझाया है, जिसे याद करना बहुत आसान हो जाता है। जबकि ल्यूसेंट में थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड करके लिखा हुआ है, इसीलिए वहाँ थोड़ा टफ पड़ता है, इसलिए ये थोड़ा बुक उससे ज़्यादा बेटर है इसके लिए। लेकिन साइंस के लिए अगर बात करें तो साइंस के लिए ल्यूसेंट बहुत अच्छा है। आपको साइंस ल्यूसेंट से करना चाहिए, ल्यूसेंट जीके से। और जिनकी साइंस बहुत वीक है तो उनको इस लेसन के हिसाब से वीडियो को देखना चाहिए और वैसे अपने साइंस को स्ट्रॉन्ग करना चाहिए। और रेलवे के बुक से, रेलवे की जो बुक आती है साइंस वाली, ये भी बुक बहुत अच्छी है साइंस के लिए। तो यहाँ पे आप इसकी तैयारी कर लें और इसमें क्वेश्चन को देखें कि किस तरह का एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, क्योंकि यहाँ पे बहुत अच्छा क्वेश्चन कलेक्शन इस किताब में मिल जाता है रेलवे के साइंस में। किसी एक चीज़ को पढ़कर आप सोचेंगे एग्ज़ाम दे दे तो एग्ज़ाम इतना आसान नहीं रह गया। सोचिए फॉर्म कितना में भरा रहा है, लाखों की संख्या में फॉर्म डाला जा रहा है। जो बच्चे पहले से प्रिपेयर हैं, एक दो नंबर से जो हर एग्ज़ाम में पिछड़ रहे हैं, वो इस बार बैठेंगे, वो सोचे कितना तैयारी के साथ बैठे हैं। तो आप भी सोचेंगे सिर्फ एक बुक पढ़ ले और उससे मेरा एग्ज़ाम निकल जाए, ये ये सोच गलत है। आपको भी कई चीज़ों को कई जगह पे पढ़ना ही होगा, तभी आप अपने आप को स्ट्रांग बना पाएंगे। अब क्राउन की बुक के बारे में मैंने बता दिया कि क्राउन की बुक में सबसे अच्छे तरीके से क्या दिया हुआ है, हिस्ट्री, Geography, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ये बहुत अच्छे से दिया हुआ है। हर चीज़ की डिटेल्ड कहानी दी हुई है। यकीन कीजिए, अगर आपको इन चीज़ों को अगर बहुत कम समय के आपके पास बचा है तो आपको क्राउन से पढ़ना चाहिए। वहाँ पे आपके सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे और एग्ज़ाम में क्वेश्चन इसी बुक से पूछ लिए जाते हैं, क्योंकि एग्ज़ाम हम भी देकर आए हैं, पता है क्वेश्चन कहाँ से डायरेक्ट पूछे जा रहे हैं। तो ल्यूसेंट में भी दिया हुआ है, ल्यूसेंट से भी आ गया, इससे भी आएगा, दोनों में से पूछ लिया जाता है। लेकिन ये है कि समझने के लिए कौन अच्छी किताब है, क्योंकि दोनों में सेम बातें दी हुई हैं, वहाँ से भी सारे क्वेश्चन आ जाते हैं, यहाँ से भी आते हैं। बस ये है कि ल्यूसेंट को रटा जाता है, जबकि इस किताब को समझा जाता है। इस किताब को आप अच्छे से समझ सकते हैं, इसीलिए क्राउन की बुक ज़्यादा बेटर है ल्यूसेंट से।
इस सब्जेक्ट के मामले में, जबकि क्राउन से ज़्यादा अच्छा साइंस दिया हुआ है ल्यूसेंट में। आपको दोनों बुक में ये अलग अलग चीज़ों को ऐसे पढ़ना होगा, तब आप आराम से दरोगा का पीटी निकाल लेंगे। और समय बहुत कम बचा हुआ है, तो अपना लक्ष्य टारगेट आप आप बना चुके होंगे। अभी से भी जो बनाकर बैठेगा ना तो वो भी क्लियर कर लेगा। ज़्यादा बड़ा चीज़ नहीं है दरोगा का एग्ज़ाम, वन मंथ या टू मंथ की भी तैयारी इज़ इनफ फॉर पीटी। बहुत साइन मतलब स्मार्टली आपको पढ़ के निकलना होगा। कुछ बस प्रीवियस ईयर पेपर को देखिए और क्वेश्चन का लेवल जज कीजिए और उसी हिसाब से तैयारी कीजिए। इस बार नहीं सोचिए कि इस बार का पेपर कुछ अलग आ जाएगा। हर बच्चे जब एग्जाम देने बैठते हैं ना, सोचते हैं कि इस बार कुछ अलग होगा, इस बार कुछ अलग होगा, जबकि हर बार पिछले हिसाब से ही पेपर आते हैं। तो आपको वैसे ही अपनी तैयारी रखना है। और पिछले बार मैथ्स दे दिया था तो मैथ्स का लेवल कौन सा हाई पूछ लिया था, पाँच क्वेश्चन थे, बहुत लो लेवल से पूछे गए थे। तो उसको आप साइड से तैयारी करके छोटे कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर है, एवरेज है, जैसे रेशियो है, उन सब चीज़ को कंप्लीट कर लीजिए। मैथ्स अगर वहाँ से आएगा तो पूछ लिया जाएगा लाभ हानि से। तो ज़्यादा परेशान होने का बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। पीटी की तैयारी में अपने आपको एकदम बढ़िया से झोंकी है और ये मत सोचिए कि चार घंटा पाँच घंटा, अब समय कम रह गया है। आप उठिए, खाइए पीजिए और पढ़िए, और कोई काम नहीं है आपके पास, तभी एग्ज़ाम क्लियर होगा, क्योंकि एक से एक धुरंधर एग्ज़ाम में बैठेंगे और कंपटीशन पहले से ज़्यादा हाई होने वाला है, क्योंकि हाइट के हाइट को भी कम कर दिया गया ना, जहाँ लड़कियाँ पहले जनसंख्या में कम बैठती थी अब वो ज़्यादा बैठेंगी, तो लड़कियों का भी कंपटीशन बहुत हाई है। जैसे हर बार बोला जाता है कि लड़कियों का परसेंटेज कम भी होता है तो ले लिया जाता है, इस बार ऐसा कुछ नहीं होगा। लड़कियाँ बहुत ज़्यादा मात्रा में जनसंख्या बहुत ज़्यादा मात्रा में इस पेपर को देने बैठेंगी। आपको बहुत अच्छा तैयारी करना होगा और कट ऑफ आपका जब 75 80 होगा ना, तब भी आप सेलेक्टेड होंगे, वो लड़का हो या वो लड़की हो, आपको उतना रिजल्ट देना ही होगा। क्योंकि सिलेक्शन भी देखिए बारह तेरह लाख लोग फॉर्म भर रहे हैं, सेलेक्टेड हो रहे हैं पचास साठ हज़ार लोग। सोचिए उसमें इतने लोग तो तेज होंगे ही ना जो सेवेंटी एटी परसेंट अपना रिजल्ट दें। तो तैयारी वैसे कीजिए, अब बिल्कुल मत डरिए, स्मार्टली पढ़िएगा, एग्जाम कंफर्म क्लियर होगा। बस स्मार्टली पढ़ना है प्रीवियस ईयर पेपर को देखते हुए और सही बुक को जज करते हुए। और क्राउन तो बुक बहुत अच्छी है ही, यहाँ से भी क्वेश्चन अच्छे आते हैं इनके, लेकिन एक और बुक आपको देखना है। वैसे पहले के वीडियो के माध्यम से मैंने बताया है कि आपको वहाँ से ही पढ़ना है, तो ये बुक है, ये ये बहुत अच्छी किताब है। यहाँ पे क्वेश्चन आपको एकदम डायरेक्ट एग्जाम में जैसे पूछे जाते हैं ना, वैसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो कुछ वो चीज़ों को जैसे डिटेल्ड पढ़ना है तो हिस्ट्री को यहाँ पे डिटेल पढ़िए, उसके बाद यहाँ पे उसके जितने भी हिस्ट्री उस चैप्टर से क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको देख लीजिए और छांट दीजिए। अगर कुछ चीज़ें क्राउन में लिखी हुई मिल गई हैं तो वहाँ पर उनको एक जगह रखिए और फिर इसको देखिए। और यहाँ पर अगर क्राउन से रिलेटेड क्वेश्चन है तो उसको टिक मत मारिए, जो क्राउन में नहीं दिया हुआ है वैसा क्वेश्चन अगर इसमें दिया हुआ है तो उसको टिक करके रख लीजिए कि लास्ट टाइम में रिवीजन के वक्त आपके पास कम सामान हो, कभी भी ज़्यादा चीज़ नहीं होना चाहिए रिवीजन के वक्त। अगर आप सोचेंगे कि हर चीज़ को लेके चले और कम ना करें तो लास्ट में आप अच्छा रिवीजन नहीं कर पाएंगे। तो मल्टीपल रिवीजन दीजिए।
कोई ज़्यादा तेज नहीं है ना कोई ज़्यादा ज्ञानी है, सब मल्टीपल रिवीजन देते हैं, सब के सब भुलक्कड़ होते हैं। कोई ये नहीं है कि उसका दिमाग कंप्यूटर जैसा है सब अपने दिमाग में ठूस के रख ले, सब बहुत बार पढ़ता है ना तब उसको याद रखता है। तो हर चीज़ को, ये सब चीज़ों को पढ़िए क्राउन से, उसके बाद इसमें सारे स्पेशल क्वेश्चन को देख लीजिए। ये भी किताब बहुत अच्छी है, आपको यहाँ से भी पढ़ना चाहिए। तो आपको मैंने बताया, एक तो इस चीज़ों को क्राउन से पढ़ना है और प्लस एन सी आर टी सार जो महेश वर्णवाल की आती है उससे पढ़ना है। तो इन दोनों जगह से आपको देखना होगा, तभी क्वेश्चन के अच्छे कलेक्शन आपके पास मौजूद होंगे। और इसका मतलब ये नहीं कि ये दोनों किताब बहुत मोटी-मोटी है तो बहुत ज़्यादा रेशियो में मेरे पास इकट्ठा हो जाएगा, नहीं। पहले उन सब्जेक्ट, उन चैप्टर को कंप्लीट कीजिए जहाँ के दरोगा के पीटी में एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्योंकि दरोगा के पीटी में तो सबसे ज़्यादा वेटेज किसका है, करंट अफेयर का है। तो करंट अफेयर पे फर्स्ट ध्यान, उसके बाद बाकी सब पे ध्यान, क्योंकि वही रिजल्ट निकालेगा। तो इस चीज़ों को यहाँ भी पढ़िए, ठीक है। और करंट अफेयर के लिए आगे पहले की वीडियो से मैंने आपको बताया है कि करंट अफेयर आपको कहाँ पढ़ना है। तो आराम से दरोगा की पीटी की तैयारी कीजिए, बिल्कुल निकलेगा, घबराने की कोई बात नहीं है। ज़्यादा घबराएंगे, बहुत सोचेंगे तो कल्याण हो जाएगा। और यही बात याद रखिए, आप भी जीनियस है, सामने वाला बंदा भी जीनियस है, आप भी भुलक्कड़ है तो वो भी भुलक्कड़ है, कोई ज़्यादा ज्ञानी नहीं है, सब मल्टीपल रिवीजन देते हैं। हर बार रिवीजन कीजिएगा उतना वो आपका स्ट्रांग होते जाएगा। जब जब रिवीजन कीजिएगा आपका जो भी नोट्स होगा वो छोटा होते जाएगा। तो बस उसी पे फोकस कीजिए और पढ़ते रहिए, सफलता आपके पास आपके घर पहुंचेगी। जय हिंद।